decimal number to octal number conversion यानि decimal से octal number में कैसे convert करते हम यह सीखेंगे decimal to octal conversion example ले लिया हमने 229 यह वही नंबर है जो हमने octal से decimal में convert कर रहा था अब हमें से बदा है, सीथ बूर है, अब हमें ऐसे进व ऐसे बदा है, और हमने सबसब हम अब帶 रीगेล, बना लिखे लिखे, laid-चे, डीटेकर भीज टीटेंगे, अमें सबसे पहले हम 28 क्योंकि भी छुल के जो भी रिजल चाहिए उसी के बेस से हम से डिवाइड करते हैं तो यह आपका जाएगा 28 टाइम्स आप कॉपी पे डिवाइड करके देख सकते हैं साथ साथ और रिमांडर बचेगा आपका 5 जो हम राइड साइड में लिख देंगे अब आठ से फिर से 28 को डिवाइड करेंग हम यह जाएगा आपका तीन बार आठ के चौबिस यह जाएगा चार रिमांडर इस बार तीन को डिवाइड करेंगे आठ से तो जीरो टाइम्स जाएगा और यह तीन राइड साइड में सिफ्ट हो जाएगा अब इसे रिवर्स ओर में यानि बोटम टू टॉप में हम इसे कि सबसे पहले डिजिट को बोलते हैं लास अंकरेंड जे ट्रीजिट और लाइल बोलते हैं असे सभसेंने वाले बो और मॉस्ट सेंट डिजिट आनसर आगे आगा असका 229 decimal number is equal to 345 octal number देखे, 3 सबसे last में था, तो सबसे पहले हमने 3 लिख दिया 4 मिड में था, तो हमने mid में 4 लिख दिया, second number पर और 5 सबसे पहले था, तो सबसे last में हमने 5 लिख दिया इस तरह से हमने से convert किया है एक example में आपको और पता देता हूँ, जिसके थुरू आपका ये conversion एजली solve हो जाएगा, यानि आप आसानी से समझ सकेंगे example second, हमने number ले लिया 207 और इसका base 10 है यानि कि ये decimal number system है और हमें convert करना इसे octal में क्योंकि इसका base 8 है फिर से cross table बना लिया हमने हमने लिख दिया इसमें 207 अब हमें rewrite करना है 8 से ये चलेगा आपका 25 टाइम्स, reminder आपका 7 अब फिर से rewrite कि आपने 25 को 8 से तो आ जाएगा ये तीन पर चलेगा, reminder आपका 8 को फिर से हमने 8 से rewrite किया इसे तो ये 0 टाइम्स चलेगा और 3 जो है वो rats में shift हो जाएगा यानि कि इसका reminder 3 आ जाएगा पहले वाले digit को मैंने बता दिया आपको से last second count digit कहते हैं और last वाले को most second count digit कहते हैं ये हम bottom 2 हम bottom 2 top जाएगे अब हमने इसका answer लिख दिया या गया 207 decimal number system का octal बनेगा 317 octal number देखिए 3 सबसे पहले है सबसे last में था bottom में तो सबसे पहले हमने starting में 3 लिखा फिर 1 और फिर 7 तो इस तरह से 377 आपका octal number आ गया ये वही नंबर है जो हमने octal to decimal में convert करना सिखा था इस तरह से आपने चारो number system सीख लिए हैं आई होप आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दिजी इसाथी like कीजिए अच्छी कमेंट कीजिए और बेल पर प्रेस कीजिए ताकि आपको और अच्छी वीडियो में हम आपको प्रोवाइट करते रहें थेंक्यू, हेवन आश्टी